Good morning friends, welcome back again my channel H P twenty three Anil army rider. दोस्तों, जो H P twenty three Anil Anil army rider है उस पर अभी यूट्यूब की जो कम्युनिटी स्ट्राइक आ गई है दोस्तों सात दिन के लिए, तो उस पर मैं अभी वीडियोज़ नहीं डाल पाऊँगा। तो अभी मेरे जो वीडियोज़ आएंगे वो अभी इस चैनल के ऊपर आएंगे जो ANIL MOTIVATIONAL के नाम से है दोस्तों। तो इसके ऊपर अभी नेक्स्ट वीडियोज़ जितने भी मैं डालूँगा इसके ऊपर ही आएंगे। और आप लोगों को अगर मेरे वीडियोज़ अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो subscribe करना ना भूलें दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे दोस्तों। और आपकी, आप अगर अपने घर पर स्वस्थ और सुरक्षित हो तो आप हमेशा हमें सपोर्ट करते रहेंगे दोस्तों। तो दोस्तों चलिए देर न करते हुए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो टॉपिक होने वाला है दोस्तों वो है AFPP FUND क्या होता है, यानी कि AFPP FUND क्या होता है। वो ये एक सर्विसमैन हो या एक सर्विसमैन हो, दोनों को पता होना चाहिए तथा इसकी एक कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए इंसान को, एक ARMY PERSON को, कि AFPP FUND होता क्या चीज़ है, AFPP fund interest rate कितना है, टैक्स बेनिफिट्स क्या है, इसके विड्रॉल रूल्स क्या हैं और कंट्रीब्यूशन जो लिमिट है इसकी वो क्या है। तो डिफेंस पर्सन ये भली भांति जानते हैं कि हर महीने उनकी सैलरी से AFPP जो फंड जमा किया जाता है उस फंड के बारे में मैं इस वीडियो के अंदर डिटेल से बात करूंगा दोस्तों कि ये फंड होता क्या है, कैसे काम करता है और एक महीने में कम, कम से कम या अधिक से अधिक कितना फंड आप क्या है ये जमा करा सकते हैं, या AFPP FUND निकालने के क्या रूल हैं और इसके टैक्स बेनिफिट और इंटरेस्ट रेट कितना मिलता है दोस्तों। तो उस सब के बारे में बात करूंगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देर ना करते हुए। तो दोस्तों सबसे फर्स्टली मैं लूँगा कि AFPP FUND क्या होता है। तो AFPP FUND जो होता है वो एक गवर्नमेंट स्कीम है दोस्तों, जिसमें डिफेंस पर्सनल की सैलरी से एक अमाउंट कंट्रीब्यूट के रूप में लिया जाता है दोस्तों, जिस पर भारतीय सरकार एक फिक्स्ड इंटरेस्ट देती है दोस्तों। तो बात करूँ सेंट्रल गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की सिविल जॉब में भी ये स्कीम होती है दोस्तों, जिसे जीपीएफ के या जनरल प्रोविडेंट फंड कहते हैं दोस्तों। यह सभी केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों पर लागू होता है दोस्तों। अलग अलग सर्विसेज, सर्विस में इसे अलग अलग नाम दिया जाता है, लेकिन इसके लिए जो रूल रेगुलेशन है वो समान होते हैं दोस्तों। तो AFPP FUND जो कंट्रीब्यूशन लिमिट है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं अब कि कंट्रीब्यूशन लिमिट कितनी है दोस्तों। तो डिफेंस पर्सन अपनी ज़रूरत के अनुसार जो AFPP FUND में अपना कंट्रीब्यूशन कम या ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों। तो AFPP FUND में डिफेंस पर्सनल को अपनी बेसिक पे, मिलिट्री सर्विस पे तथा ग्रुप पे का कम से कम सिक्स परसेंट जो है जमा करना होता है दोस्तों। उदाहरण के लिए यदि बेसिक पे, मिलिट्री सर्विस पे तथा ग्रुप में, ग्रुप पे जो कुल मिला के अगर तीस हज़ार रुपये है तो उसे कम से कम अठारह सौ रुपये AFPP FUND जमा करना होता है दोस्तों। यदि मैक्सिमम AFPP FUND contribution की बात करूं तो ये बेसिक पे, मिलिट्री सर्विस पे और ग्रुप पे का हंड्रेड प्रतिशत अमाउंट AFPP FUND में कंट्रीब्यूट किया जा सकता है दोस्तों।
Department of pension and pension welfare के office memorandum number three oblique six oblique two zero two one dash P and P W F जो कि 11 अक्टूबर 2022 को जारी किया गया था, इसके अनुसार एक बरस में मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक का AFPP FUND के में कंट्रीब्यूट किए जा सकते हैं दोस्तों। तो इससे पहले AFPP FUND पर कोई भी एनुअल लिमिट नहीं थी दोस्तों। तो अभी एपीपी बात करेंगे, अभी AFPP FUND जो है उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो कितना है दोस्तों। तो AFPP FUND पर जो एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट मिलता है जो कि केंद्रीय सरकार द्वारा हर तीन महीने में रिवाइज किया जाता जाता है दोस्तों। शायद आप लोगों को पता है कि नहीं पता है, बट मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हर तीन महीने में इसका रिवीजन किया जाता है दोस्तों। यदि हम अब की बात करें तो नवंबर 2022 में AFPP FUND पर 7.10 परसेंट इंटरेस्ट मिलता है दोस्तों, लेकिन AFPP FUND का इंटरेस्ट रेट अभी भी फिक्स्ड डिपॉजिट से अधिक है दोस्तों। AFPP FUND में investment बहुत सिक्योर है, इसमें रिस्क ना के बराबर है दोस्तों। चलिए अभी बात करते हैं हम AFPP FUND के टैक्स बेनिफिट की दोस्तों, कि अब टैक्स बेनिफिट क्या है दोस्तों इसके। तो AFPP fund, AFPP fund में किया गया एक लाख पचास हज़ार रुपये तक के कंट्रीब्यूशन में IT act के सेक्शन 80C के अंतर्गत टैक्स में छूट मिलती है दोस्तों। यानी कि एक लाख पचास हज़ार रुपये तक AFPP FUND पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है दोस्तों। इसके अलावा जब कोई भी डिफेंस पर्सन जो है पेंशन जाते समय या बीच में AFPP FUND निकालता है तो भी ये अमाउंट टैक्स फ्री होता है दोस्तों। AFPP फाइनल विड्रॉ का फुल अमाउंट टैक्स में एग्जाम्प्टेड होता है और AFPP का ये एक इम्पोर्टेंट बेनिफिट होता है दोस्तों। और बात करते हैं अभी AFPP FUND की जो विड्रॉल रूल क्या है इसका। तो विड्रॉल रूल के बारे में मेरे एक्स सर्विसमैन भाई है, सॉरी जो मेरे सर्विस पर्सन भाई हैं उनको पता नहीं होगा कि इसका विड्रॉल रूल क्या है, तो वो भी मैं उनको बता देता हूं दोस्तों उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए। तो इमरजेंसी की सिचुएशन या हाउस कंस्ट्रक्शन या रिपेयर के लिए AFPP FUND के टोटल अमाउंट का मैक्सिमम 75% तक विड्रॉल किया जा सकता है दोस्तों। विड्रॉ करने के लिए एक एप्लीकेशन ऑफिस के माध्यम से सबमिट करनी होती है तथा 15 से 20 दिन के अंदर अमाउंट डिफेंस पर्सन आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है दोस्तों। ज़रूरत पड़ने पर AFPP FUND हर हर छः महीने में निकाला जा सकता है दोस्तों। तो AFPP FUND की जो investment करने का एक ऑप्शन होता है जिसमें investment सिक्योर है तथा एक फिक्स्ड रिटर्न होता है दोस्तों, जो कि अन्य सिक्योर investment जैसे एफडी, एफडी होगी उसमें इत्यादि से अधिक रहता है दोस्तों। डिफेंस पर्सन को अपनी सैलरी का अपनी प्रोफाइल के अनुसार AFPP FUND में निवेश जरूर करना चाहिए दोस्तों। परंतु साथ-साथ में ऐसे इंस्टीट्यूट में भी जरूर निवेश करें जहां रिटर्न AFPP fund से ज़्यादा हो दोस्तों, क्योंकि महंगाई दर की लगभग 6 से 7 परसेंट है दोस्तों। यदि आप अपनी पूरी सेविंग्स AFPP fund में निवेश कर देंगे तो महंगाई के कारण आपके investment की ग्रोथ बहुत कम देगी दोस्तों, कम हो जाएगी दोस्तों। investment करने से पहले आपको किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह जरूर लेनी चाहिए दोस्तों। डिफेंस वेलफेयर न्यूज़ प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल चैनल को ज़रूर subscribe कर लें दोस्तों, क्योंकि उस बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके दोस्तों। एंड subscribe करना ना भूलें, जो कि एक लाल बटन होता है दोस्तों, तो उसको दबाना ना भूलें ताकि आप मेरे चैनल पर हमेशा बने रहें और आप लोगों को मैं अच्छी से अच्छी जानकारी दोस्तों पहुंचाता रहूं दोस्तों। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी, अपने डिफेंस पर्सन के साथ भी इसको अवश्य शेयर करें दोस्तों। और डिफेंस जो मेरा जो न्यूज, जो मेरा ये चैनल है, जो मेरा ये चैनल है, ये आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा। और इसका जो लिंक, ये जो मेरा चैनल है, ये आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा फेसबुक पे भी पेज है तो वहाँ भी आ जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों अगर किसी को और जानकारी चाहिए तो वो मुझे ईमेल कमेंट में कर सकता है, तो मैं इसको ईमेल पे भी जानकारी दे दूंगा दोस्तों। और दोस्तों वीडियोस अगर आप लोगों को जितने ज़्यादा आप लोग इस वीडियोस को शेयर करेंगे उतना ही ज़्यादा लोगों को हो सकता है फ़ायदा हो, जिसको पता ना हो, जिसको जानकारी का अभाव हो तो उस तक ये जानकारी पहुंच जाए दोस्तों। यही मेरा मोटिव है, यही मेरा उद्देश्य है दोस्तों कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मैं जानकारी पहुंचा सकूं दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव जानकारी के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों वंदे मातरम, जय हिंद।